नमस्कार दोस्तों मैं हूं कम या दोस्तों जब भी कहीं कोई क्राइम होता है तो हमें सबसे पहले पुलिस की आदाती है यानि खाकी वर्दी ही है जिससे क्राइम करने वाले डरते हैं और आम इंसान आसानी से अपनी जिंदगी गुजार सकते हैं पर क्या आपने कभी सोचा ह कि पुलिस की वर्दी का रंग खाकी क्यूं होता है अगर नहीं तो आए जानते हैं क्यूं होता है पुलिस की वर्दी का रंग खाकी दोस्तों अगर अपने मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले में हमेशा नए नए टॉपिक पर विडियो बनाती आपके रहती हूँ आज भारत में खाकी वर्दी, पुलिस की बड़ी पहचान मानी जाती है, कौकता को, छोड़कतेश के सभी राजियों की पुलिस की वर्दी खाकी ही है, बस कहीं पर इसका रंग थोड़ा हलका तो कहीं पर थोड़ा गहरा है, जिससे हर जगे पुलिसको दे पहले भारत में शासन से प्रशासन तक हर जगे ब्रिटिश सरकार की ही हुकूमत चलती थी इस दोरान तब उनकी पुलिस सफेद रंगी वर्दी पहनती थी हाला की लंबी ड्यूटी के दोरान यह जल्दी गंदी हो जाती थी जिससे पुलिस कर्मी भी परिशान होते थे कई ब इस खाक रंगों में वर्दी में दिखने लगी थी यह देखकर आला अफसरोंने पुलिस कर्मीयों की वर्दी को एक जैसा दिखाने और गंदी होने से बचाने के लिए खाक रंग की डाई तैयार कराई थी इस खाक रंग की डाई लगने के बाद उस पर धूल मिटी और दा गादी थोड़ा कम दिखेंगे यह खाक रंग लोगों को भी पसंद आया था इसके बाद इस खाक रंग को अधिकारिक रूप से पुलिस की वर्दी में शामिल कर दिया गया था कॉलकता पुलिस की वर्दी का कलर आज भी सफेद है इसके सफेद होने के पीछे की वज़े है थ 1720 में कॉलकता की पुलिस को सुरक्षा बढ़ाने और अपराध पर रोक लगाने के लिए नियुक्त किया गया था उस समय वहां की पुलिस की वर्दी का सफेद रंग इतेहास का एक हिस्सा मान कर उसे बरकरार रखा गया है पुलिस की वर्दी का रंग खाकी होने के पीछे क उसे पहनने वाले कार्मचारियों को सहुलिहत प्रदान करना है इसलिए पुलिस की वर्दी का रंग खाकी है दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लग प्लीज कमेंट करके बताए धन्यवाद